अगर हम जहाज की बात करें तो दो तरह का component लगता है, एक जिसकी calendar life होती है, एक जिसकी running life होती है, calendar life होती है, कोई ऐसी चीज है, छे मेने में आपको बदलना ही बदलना ही, चलाओ न चलाओ बदलेगी, बदलेगी, सबसे जो sensitive calendar life होता होता है helicopter, इसने helicopter में extend ज्यादा होते है, मतलब उसमें आगर आप अपने hangar में भी खड़ा करके रखोगे, छे महीने बाद आपको बदलना ही बदलना हो कम को, यह होता है, इसमें होता running hours, जैसे अगर हम जैसे हम बात करें, थोड़ा डिवेट करूँगा, J-17 Thunder में हर 2000, 200 या 300 km के बाद आपको उसका engine overhaul करना पड़ अब यही तेजस में जाएं तो यह 2000 से 3000 हजार है, 2000 यह जादा है, flying hours की range जादा है, तो कहीं सारी चीज़े availability को determine करती है, अब दूसरी बात है, यहाँ देखें, आप F-16 जो आपने लिए थी है, 1983 में लिए थे, F-17 सार्य सुनमी राइट, F-16 का एक concept होता है, technically EOL, end of life, Loken Martin कहता है, 30 से 40 साल इसकी लाइट, तो technically 23 में, they are end of life by Loken Martin, 23 के बाद Loken Martin इसको हाथ नहीं लगा सकता है, यह बहुत इंपॉर्टन पॉइंट पॉइंट है, अगर 23 के बाद इसको Loken Martin हाथ लगाता है, तो दुनिया बर में जहां भी को F-16 है, उनको उन सबको भी अफग्रे पॉइंट है, उसके बाद कोई भी कंपनी ने को हाथ नहीं लगा सकती, पॉइंट नमर थी, अभी जो अफग्रेड हो रहा है, अगर आप इसकी टेक्निकल टीज में जाए, जो रडार और एवियोनिक्स हो रहा है, रडार सिस्टम और एवियोनिक्स हो रहा है, कोई नया मि पता है, अपग्रेड क्या हो रहा है, कितना हो रहा है, बट क्या ही F-60 जो अपरेड़ेड है, वाइपर उसके श्रेणी में आरहा है, नहीं आरहा, तो यह चार होगे टेक्निकल पॉइंट, अब आते हैं जियो पॉलिटिकल पॉइंट में, क्या फखर भाई, यह कहना गलत ह होगा कि अभी जो उक्रेड में हथियार जा रहे है, उसमों पाकिस्तान की एयर बेसिस से होते हुए जा रहे है, एक हथियारों को ट्रांजिट का कॉरिडर युएस ने खोल दिया, पाकिस्तान की बीच, क्या यह कहना गलत होगा कि जो शाभा शेरीफ साब की गवर्मेंट ह अगर आप अपनी फ्लेट की परिस्ति अभी देखें, सबसे जादा एड वी उस से आ रहा है, ठीक है, यह आप दूसरा शिप देखेंगे रूसमें, तीसरी बात क्या है कि आपके पास नुक्लियर वेपन्स है, और अगर हार हम रहा हम होती गई, एक दिन ऐसी नहीं है कि न नुक्लियर वेपन्स को प्रोटेट भी ने कर पाए, चोथी बात, चाइना को यह दिख गया कि सीपक जो है वो पानी में दूल गया, पानी कि मैं कितना बचा नहीं बचा उसी एरिया में सबसे आप पानी है, ठीक है, तो चाइना का इंटरस सीपक में होगा, सीपक नहीं हो है, यह कहना गलत होगा क्या कि तारी के तालिबान के साथ आपका सीजफायर आल्मोस आल्मोस खतम हो गया, खतम हो चुका, कहते है कोई सीजफायर नहीं है, यह कहना गलत होगा क्या कि तारी के तालिबान वाले यह कहते हैं, जो ड्रोन उड़ाता आमें अल-जवेरी के किया था इसलिए उन्होंने शायद वो खतम कर दिया ट्रूस अब पाकिस्तान गवर्मेंट काफी दिनों से कह रही थी हमें अपग्रेड दो अपग्रेड दो अपग्रेड दो अपग्रेड दो चाहते हो कि भाई हम अपनी तुम्हारी एर तुमें हमारा काम करना पड़ेगा तुमें तालिबानियों कर गें जाना पड़ेगा अबरे का इस वरीड के कहीं तालिबान में चाइनेश की एंट्रि ना हो जाए राखो रही हो इन्पार गूंछा तो चाइनिacy's को काौंटर wellness करने तो अगर आप फिर वो काम करोगे तो उसका रेपरकरशन आप के आता है अब इंडिया का इंडिया का इंडिया सुचता था यह सारी फ्लीड ग्राउंडड़ें इस नॉन फिट तो फिट नॉन फिट तो फ्लाई अगर अगर यह हवा में आ जाती कहीं ने के कुछ हमारी मला आपका जो फायर पावर थोड़ा बढ़ जाता है राइट जो अभी आपकी 18th रेट रांकी है हमारी नंबर 3 तो चमाला वो 14 15 पर कहीं ने कहीं आ जाएगी तो यह बहुत है तो इसे ट्रेड में ऐसा कुछ ही नहीं है कि जिससे पावर बैलन्स को अपग्रेड किया जै बलब जी अब जी अब तीसरे मुद्द काते जियो पूल्टिकल गें प्लाइन के जिव गें फखर भाई हमने रिशा से तेल लिया हमने रिशा से कोई ला रिया रिशा लिए इरान और इस्या से विए इरान और इस्या दोरों से विए अमेरिकनों को लगा चलो और इनको भी कैसे थोड़ा बहुत टाइट किया जाए तो नहीं बोला चलो जी आप कही रहा अप्ग्रेड करना है तो को उसओ पक्राइट के सब्स्क्राइट करना हिए क्या सब्सक्राइटत फॉप का विए थैसे कहीं होने के अप्ग्रेड की हूई परफॉप कर इसमें olduğustre आपके एरफोस वाले जवाब दे सकते हैं, यह मैं नहीं जवाब दे सकते हैं, अभी शायर इसकी 10-20% availability होगी, after this upgrade, will it be 40%, 60%, 80% यह 100% and last point, what is your target number one, देखे, इंडिया से अगर कोई दिक्कत होती, तब आप यूज करोगे, तब कि लास्ट टाइम भी, अमेरिका ने reprimand किया था पाकिस्तान को, आप इंडिया के खिलाफ यूज कर सकते हैं, आपको इसलिए नहीं दिया गया, अब आपको ये तालिबानों के खिलाफ यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि अब upgrade हो चुका तो आप upgrade यूज करोगे, नहीं करोगे, ये बहुत अब टेक्निकल मलब दुईदा में आप अच्छा, अजी सुमिझी एक चीज आओ, लास टेक्निकल पॉइंट होगे, अब बहुत बड़ी चीज आती है, कि ये हमने में अब्ग्रेड भी कर दिया, ये भी कर दिया, वो भी कर दिया, पर अगर इस में फायर पावर नहीं बढ़ता, कोई नहीं मिजए सिस्टम नहीं लगता, तो how is this एक यह अगे लोगेंड मार्टन को मिलेंगे तो इस यह उप्सिक्सिंट के बावजूद मेरा एक मतलब जो मेरा कंसान है वह यह कि इंडिया के वावजूद यह उप्सिक्निक यह अप टेकनिकली इन चीजों को जाते हैं तो इंडिया एर फोर्स में जो लोग बैटे होंगे या फिर गवर्नमेंट के पास उनके बहुत बड़े बड़े इडवाईजर्स बैटे होंगे तो सर उनको क्यों यह परेशानी है कि मतलब आप लोगों ने राफेल खरी रे ठीक है फ्रांस जाने है और वो आपको राफेल सौ दे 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 जे सकते हैं आप पैसे द पाकस्तान में सुनता हूं या फिर कुछ और टेक्निकल जो चीन चीज़ों को समझते हैं जेट फाइटर्स को वो कहते हैं यार यह तो मतलब हवा में चलने वाले काफंड हैं मतलब इसी तरीके से चलते हैं तो फिर तो इंडिया को खुश होना चाहिए कि इनके पास चलो ज अगर आप 21 की भी कहानी देखिए उनकी भी लाइफ 40-50 साल थी हमने उनको अपग्रेड करा के और खीचा बट अगें यह आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं आउपन मीडिया में बात है वो इतने रिलाइबल मिशीन नहीं हैं यह हम सब को पता और हमने आप अनॉंस भी से कितना भी अपग्रेड अप 21 को करें वो रफेल के आदा भी नहीं होगा यह भी एक अब आपने दूसरी बात हमारा इतिराज का हमारा इतिराज मोर्ट फॉट टेक्निकल साइड है बट फॉम जियोप्लिटिकल साइड है दोहजार अठारा में डोनल्ड ट्रम सामने का था अब दोहजार इकिस में यह यू टर्लिया है अमेरिका ने यह यू टर्लिया है इक्जाकर दो इससे बहुत ज्यादा आम्स या आम्स बैलस फारिक नहीं पड़ेगा डिकी मेरी डिव्यूटी एमेमें में की रेटिंग है जो व्ल्ड की मोस्त अथेंटिक रेटिंग देता उसकी अपनी रैकिंग देखें एक या दो पाइदा अगर पाकिस्तान उपर भी चड़ता इड़ नहीं है बट हमें यह तराज है आप हमारे सबसे बड़े ट्रेडिंग पार्टनर हम हैं और यूएन की बात करें कहीं की भी बात करें इंट्रनाशल एकनॉमिक फोरुम की ब अगर हम चाहते तो इस अपग्रेड को रुका सकते थे बट हमारी टेक्निकल एक्सपर्ट्स ने जो कुछ मतलब हमें भी दर दर से थोड़ा लग जाता है इसका पूरा एनलेसिस किया फटर भाई तो यह लगा को बहुत बड़ा चेंज नहीं और इसलिए अगरी तो अमेरि आफ़ार्स नहीं है अगर कल को यह स्ट्रॉंग होगे तालिवान वाले तारी का इनिए का पार्ट है ऐसा नहों कि पाकिसदान का अफ़गानिस्तान बनाए उस situation को भी रोकना अगर वो बन गया तो नूकलियर हथियार किसके हाथ लग जाएगा इतना तो पाकिस्तान की तो वह मतलब ना आगे देखिया वट इस यूर डॉमिनिशन ओर अफगानिस्तान इस फायर पाउर एर पाउर क्योंकि लड़ाई में तो वो कोई किसी से कम नहीं है अगर मैं तो मैं लड़ाई में वो कम नहीं है बाकी तो पो आपका एड्वेंटेज है पर वो उनसे वहां ज इसका इंडिया ने विरौध किया और बोला भाई आप तो ये अलाइस हो पर इंडिया भी समझता है इंडिया भी ये बात समझता है कि अगर आपकी गोर्नमेंट को इतना वीक किया जाए कि तालिबानी का चल के आ आ जाए तो ये बात भी नहीं हो सकती नूक्लियर की पोच को है लेकिन एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है आप लोगो का रिशिया के साथ भी तालुक है आप इस फोरंड़ वहां से ले रहे हैं तो स्टेटिजिक अलाया आपका इस वक्त अमेरिका है रिशिया किसी अद्ट तक चाहिद उससे कम हुआ है लेकिन है तो सर ये मतलब जो आप लोग कह रहे हैं कि भाई हम ये रुकवा सकते हैं या कंसांज हैं हमारे तो सर ये उस हिसाब से फिर गलत नहीं हुए क्योंकि हर कंट्री अपना इंटरस्ट देखता है अमेरिका को भी तो अपना इंटरस्ट चाहिए क्योंकि उस सुपर पावर तब है वो अ पैरिजन अफगानिस्तान के साथ हो सकता हैं अगर ऐसा होता तो अमेरिका तो फिर अफगानिस्तान को जिसे डील करता है दस अरफ डॉलर उनके पसा के रखके विए एक साल हो गया चुप करके वेटे में बस वो भी और हो भी तो ऐसा मतलब हैं आपको लगता है नहीं मैं कह रहा हूँ कि उसका कि आप लोग के तालुकात सबके साथ हैं रिशिया से भी आप वेपन खरीडते हैं अमेरिका से भी आप लेते हैं और दूसरी तरफ अगर मतलब यह इतराज अमेरिका भी उठाता रहा है आप लोग के इस फॉर अंडर्ड सिस्ट्रम के उपर अब अभी लिए यह उतराज आप पाकिसटान के खलाव उता रहें कि आप पकिस्तान को कुछ पुछ दे रहें तो दुनूया में तो सर हर कंटरी अपना अंचनल इंट्रस जिस तरह हिंाधा है इस तरह रुश्या देखता है फाकिसी लेड़ टे इस लेज़ पर नहीं देखता लेग चले किसी अद्टक देखता है और अमेरिका की किसी ने किसी अद्टक मजबूरी है कि वो पाकिस्तान के साथ ताहलोग राकेगा उसको cut-up नहीं कर सकता बिल्कुल मैंने यहीं बोला मैंने आपको bit technical, geopolitical और सारे reasons line by line बयान इसलिए के फकर भाई कि देखें मैं किसी भी debate में अपना perspective नहीं लाता है मेरा perspective नहीं है, important है logical process कि क्यों है जो मैं बोलता है what is logical results for that नहीं तो देखें फिर तो मैं बोल दो यार वो इमरान खान को नीचा दिखाने के लिए अपग्रेड कर दिया अपग्रेड कर दिया देखें यह भी बोल सकता हूं बट लॉजिकल प्रेटिकल चीज़े जो हमारे दर्शे के उन्हें समझ आता है सच क्या है और वो सारी चीज़े वैलिडेट कर सकते हैं देखें फगर भाई अगर लास्त हैं अभी नंदन की अगेंस फ-16 नहीं यूज किया होता अमेरिकान आपको रिपरिमार नहीं किया होता तो तब यह बसला नहीं था बट अब भी टेक्निकली स्पीकिक हमें इतराज तो जाहिर करना था वी है इतराज तो हमें अपना करना था जाहिर हमें जब एस तो वांटन मिला यूएस ने इतराज राहिर किया और आपने और हमने बात की मैंने कि कॉस्मेटिक है इसा नहीं हो सकता कि वो बिल्कुल चुप लगाए वैसे हमें बोलना पड़ेगा अब टेक्निकली इस नोट सच अ विग थ्रेट और इससे कोई पावर एक्वेशन अब बैलनस नहीं होती तब ही मैं सब्सक्राइब करना तब आपके लिए जो क्यों प्रॉब्ल में एक्दम बढ़ जाएगी अगर आप बोलेंगे आप यह लोगिक क्यों लगा रहें मैं आपको बता तो आपने नाम सुनों को अराकांस आर्मी का यह अरकांस आर्मी 10,000 अब यहां पर ऐसी कोई गटना चाहेना ना कर पाए इसलिए पाकिस्तान की एरफोर्स का एक पावर एड़ होना जरूरी है जो तालिबान है एस चाइना को भी पता लगे नहीं आप यहां यह सब नहीं कर सकते क्योंकि चाइना के इरादे कहां जाए देखिए अभी जो फिलर आई यह चाइना तो गाईब है इसमें कुछ शक नहीं है यह बिलकुल आप सही आप हम पंगाली दे कुछ भी बोलें अमेरिकन्स को सबस्था एड़ तो अमेरिका ही बेज रहा है चलिए आपको इंडिया से नहीं लेना अलग बात है पर अमेरिका तो बेज रहा है ना अमेरिका ने इससे पहले भी जब 2008 का अर्थविक आया था तो उसमें उन्होंने अपने तब यहां उड़ते थे जिस तरह आप लोग के हाँ तो मुझे नहीं बता लेकिन चिंचियां यहां होती है रिक्षे की तरह की सवारी है यहां पर पाइस्तान में होती है बाइक्स की बनाई होती है गालबन बंगलादेश में है आई तिंक सो तो वो उसकी तरह यकीन करें वो मतलब चलाए जाते थे खैबर फुक्तुनफा में अजाद कश्मीर में और यह मतलब मुक्तलिफ एलाफों में ऐसे हमें नजर आते थे तो नो डाउट कि उन्होंने बड़ा हेल्प किया यह अलग बात है कि हमने एक मेंटलिटी यह बना ली कि अगर उनको बुरा बला न करें ऐसा होगा यह बिलकुल सरलंका का मसला हुआ था उस पर आप मैंने बिलकुल यह करें कि आप देखेगा यह गाइब हो जाएंगे सीन से बिलकुल तो और मैं आपको सच मैं आज आपको F-16 अफग्रेड हो रहा है ना बारत से ज्यादा तकलीफ चाइना को हो रही हो सच लाजमी बात है नहीं यह आपकी बात दुरस्त है यह आपकी बात इसलिए सही है क्योंके पाकिस्तान चले जैसा भी है लेकिन उनका वेपन तो खरीडता है ना उनके हेलिकॉप्टर उनके जो जो इस वक्ट जो डिसंगेजमेंट के हवाले से है जी तो यह मतलब कहां कहां पर हुआ है और वाकई यह मतलब एक लांग लास्टिंग जो बहुत लेंती रहा है लेकिन क्या यह अब रहेगा कायम रहेगा या पर कुछ गलवान जैसे ही या पर मतलब इस तरह की कुई चीनी जूवी थी दुबारा भी हो सकते हैं देए फखर भाई एक टाइम था कि इं मोदी जी निया है न हमने सड़के वहां बनाई न हमने कुछ के हमने कुछ नहीं किया था एक हमारे डिफेंस मिस्टर एक एंतनी सावी पुब्लिक में स्टेट्मेंट है मैं कोई अपना नहीं कह रहा है तीवी में था बोला नो बिल्ल नॉट बिलिंग रोड तो चाइना इ सड़क बनाना जरूरी नहीं है पर अपूर्वल उन सा लेना यह होता था है और यह पब्लिक में बात है को आपको अंदर की बात नहीं बता रहा है तो जानती होंगे हमने तीस साल तक होविट्जर गन नहीं ली थी नहीं ले पाई एक के बाद एक के बाद स्कैम हुआ आज अपाची चनू कैसोर अंडर रफेल हुट्जर एम 77 किस किस सत्यार का मैं पुलिस बनाऊ इस सब की प्रेक्यूर्मेंट वी पिछले आच साल में एक स्कैन एक आरोब तक नहीं लगा नहीं लगा कुछ नहीं हुआ क्यों हमने अपना इंस्ट्रस्ट्रेक्शर बनाया रोड इस बनाई यह बनाई अब चैना जब देखे कोविड का कि देखे चैना की मेंटल्टी समझे कोविड पीक में था हमारे हां आबादी बढ़ी है हमारे कुछ लोगी भी करतें पच्छास मीलियन लोग मरें के कोई करता सो म्लियन लोग मरें ऐसे बहुत थे थे ऐसे अपने उफ़र जोन में आगे हैं यह आए तो हमें भी आना पड़ा अब यह एक सीज़ देख रहे थे भारत आतो हो गया अपने अपने आपको को स्ट्रेंग्टन कर पाएगा नहीं कर पाएगा यह सट्टा लगा के बैठे थे भारत को खतम करेगा हम जमीन ले लेंगे मनला अब हम सामने खड़े हुए फिर हम ने अपनी जो हथियार है असला है बारूद है सड़क है यह बनाते के बनाते के चैनीज की कैलकुलेशन थी भारत पर हावी हो जाएगा फिर भारत की गोले की देखो जी हम पीछे जा रहे हम अपने फोर्स विड्रॉब करें अब बात करें पहले उन्होंने एक कोशिश में जब गाज रहे है थमते बात हमें कोई को लिए टुम 500 मेटरूर अधूर इसने फॉर संटर प्क्रफर मेरेशन ने धुरी थे कर मेरा मे करचे है और यही नहीं हमने अपना आमी और आर्ट करें इंड़ाइब क्ष्ट को बढ़ाई है इंड साल जहांचा परखा और खूब टटोला दो साल बाद उनको लगा कि नहीं यार यह खटने वाले नहीं है यह खटेंगे नहीं यह ढ़रेंगे नहीं और आपको याद होगा कैलाइच च्रेंज में 24 गंटे में कैलाइच च्रेंज डॉमिनेट की थी हमारे मौटन कोर ने और पूरा तभी पैगॉंग्सों से चायना फटा फटा उन्हें सर्प्राइज भी दिया यह बता है कि वल्रेबिल्टी हमारे साइड नहीं है तुम्हारे स पीपी जिसे हम कहते हैं पीप 17 अब यह जो पहले हो चुका फिर और दूसरा था पीप 17 जिसे हम कहते हैं गोगरा पोस्ट वह लास्ट यह है हो फ्रिंक सिस्वें मोटा मोटा जिसे पीप 15 को कहते हैं हो गया अब दो जगह प्रोल्बम में एक उपर डिपसांग पर नीचे दिम्चुक पे पांच में से तीन पॉंट रिजॉल हो गए दो के प्रॉब्लम अभी भी है और अभी समिट हो रहा है आपको यह बहुत होगा फाखर भाई पीछे पॉलेट वीरो कॉंग्रस की मिटिंग होई और जब मिक्टिंग हता हुई तो जो है हमारे जी जिंपिंग और अब यह स्यों हो रहा है चाइना की क्रॉमिकी हालत हम कहीं बाद डिसक्स कर चुकिए अब उन्हें यह लगता है कि यार अब हमने हमें मिला क्या अब देखी मिला तो कुछ टिंग अगर आपने यह पॉस्ट्रेंग की यह स्ट्राइजी की यह नोट इनिधिंग राइट अब एक चीज आपको यहाद होगा दो चीजे बोली थी बोली मुच्वल रेस्पेक्ट मुच्वल सेंस्टिविटी मुच्वल इंट्रस्ट यह से और गोला देहल्थ ऑफ देट्रेड विल बी अस गुड़ अस गुड़ है यह दो पॉंटेट स्टेट्मेंट है पूरे में आपको यहां से जाना पड़ेगा विकॉज अगर आपने कुशन चोड़िया फगर भाई यू के रॉट ट्रेक्टिकली सस्टें दिस कुशन आप दो साल से कुशनी वगाड़ पाए कुशनी उगाड़ पात इसलिए आप इस कुशन से वापस जा रहे हैं तो यह सारी बात ह और अरणाचल का पूरा बोर्डर जोड़े कि उपर लगदा के बाद नीचे अरणाचल में लगता है हमने टोटल रिवाम कर दिया इसलिए जब हम पीछे यह कर रहे हैं लघा की स्रंग्चिन नेकि हमने पूरा अरणाचल साइट का बोर्डर रिवाम करें कि वीच में तो फकर भाई कहते हैं ना कि हमारी तैयारी और कोशिश पूरी है जबरदस्त बहुत अच्छी बात है और लगता ऐसे है कि अब आइंदा के लिए क्योंकि दो तीन सालों से ये मसला चल रहाता है मुस्तान और चाइना के बीच में लेकिन फूचर क्या है फूचर का किसी को नहीं पता कुछ निकल आता है ऐसे जिस तरह गलवान में हुआ या टाइवान में हुआ या या उक्राइन में वह रहा है तो फूल पता नहीं होता कि मतलब अगले चे महीने में या अगले एक साल में लेर साल में दो साल में किया चीजै किसी और दूब्र काट करें तक टाइंक यू सर beginner कित्वाश और बा किया गयुकिष और उप्र से घृम क